हे गाइस तो आज हम लोग बनाएँगे दही बल्ले बहुत ही इजी तरीके से तो पूरी रेसिपी ज़रूर फॉलो करिएगा। काफ़ी इजी तरीके से दही बल्ले बनाना मैं आपको सिखाऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी रेसिपी।
उड़द की दाल और मूंग की दाल ली है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर जीरा डाला है थोड़ा सा और नमक डाला और अच्छे से इसे एक ही डायरेक्शन के अंदर फेंट लिया है। देखिए, पानी डाल दीजिएगा अपने हिसाब से मतलब ऐसा होना चाहिए कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कोलगेट की तरह होनी चाहिए, पेस्ट की तरह होनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से इसकी कुछ कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तेल को हम लोग गर्म कर लेंगे, ज़्यादा तेज़ गर्म भी नहीं करना और ज़्यादा ठंडा भी नहीं रखना, क्योंकि अगर मैं तेज़ गर्म करूँगी तो ऊपर से सिक जाएँगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। तो हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर सेकेंगे। हाथ पे थोड़ा सा पानी लगा लेंगे जिससे कि पेस्ट हमारे हाथ पे चिपके नहीं और धीरे धीरे करके सारे के सारे जो वड़े हैं वो तेल के अंदर उतार देंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से और इसको हम लोग आराम से सिकने देंगे जिससे कि हमारे जो वड़े हैं वो अंदर से भी अच्छे तरीके से सिक जाए। अगर आपके हाथ पे ये पेस्ट लग रहा है तो आप थोड़ा सा पानी लगा लें और फिर उसके बाद इसको पेस्ट को लें तो ये आराम से आपके हाथ से उतर जाएगा, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। हल्की मंदी आंच पे इसको करते रहें, हिलाते रहें, जिससे कि ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए। देखिए पहले घान के बाद उसके बाद अगला घान डाल दें और अच्छे से इनको सेक लें, जिससे कि हमारे जो भल्ले हैं वो अच्छे से अंदर तक सिक जाए, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं। देखिए फिर हम लोग देखेंगे कि इसका जो है थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा, इस तरह का कुछ कलर आएगा भल्लों का। और आप एक निकाल के देख भी सकते हैं कि अंदर तक सिके हैं या नहीं सिके। वैसे मंदी आंच पे सेकेंगे, मंदी या मीडियम आंच के बीच में, तो आपके भल्ले आराम से सिक चुके होंगे। देखिए अब हमारा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और भल्ले भी अच्छे से सिक चुके हैं। मैंने यहाँ पे किसी भी तरह का बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ यूज़ नहीं करा, नॉर्मली मैंने पेस्ट लिया है। साइड बाय साइड मैं इसकी हरी चटनी भी तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पुदीना का और धनिया दोनों को यूज़ करा है, साथ के साथ हरी मिर्च का यूज़ करा है और टमाटर का यूज़ करा है। सबको अच्छे से साफ़ करके मैंने ग्राइंडर के अंदर उसको डाल दिया है और उसके बाद मैंने क्या करा है, ग्राइंडर के अंदर उसको पीस दिया है। दूसरी साइड मैंने पानी जो है वो गर्म कर लिया है, मतलब निवाया पानी होता है ना, अब निवाया पानी कर लिया और निवाया पानी के अंदर अपने बड़ों को डाल दिया है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं बड़े बिल्कुल अच्छे से बन गए हैं। और मैं इनको इसके अंदर डाल दूंगी जिससे कि बड़े जो हैं वो अच्छे से और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएं। देखिए कुछ इस तरह का कलर आ जाएगा। जब मैंने अगली मॉर्निंग देखा तो ऐसा कुछ कलर आ चुका था, तो ये चेक कर सकते हैं आप लोग। यहाँ पर मैंने धनिए को पीस लिया है अच्छे से, चटनी हमारी बन चुकी है, ग्राइंडर में डाल के मैंने अच्छे से पीस लिया। देखिए धनिया, पुदीना, टमाटर, हरी मिर्च, आप चाहे तो अदरक भी डाल सकते हैं तो वो भी सब चल जाएगा। तो वो आप देखिए मुझे थोड़ा कम लग रहा था धनिया तो मैंने धनिया थोड़ा सा बढ़ा दिया।
तो यहाँ पर हमारी चटनी जो है बिल्कुल तैयार हो गई है। अब मैं लगाने वाली हूँ बड़ों की पहली प्लेट। आप लोग सोच रहे होंगे मैंने लाल चटनी नहीं बनाई, लाल चटनी मैंने बाहर से मंगा ली थी। देखिए इस तरह से निचोड़ निचोड़ के सारे भल्ले मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ये मैंने चार चार की प्लेट लगाई है। Then मैंने दही लिया, सबसे पहले दही उसके ऊपर डाल दिया। दही डालने के बाद मैंने उसके ऊपर हरी चटनी डाली। देखिए हरी चटनी हमारी बहुत टेस्टी बनी थी, तो हमने हरी चटनी डाली उसके ऊपर। अपने टेस्ट के हिसाब से आप देख सकते हैं, आपको हरी ज़्यादा डालनी है, मीठी ज़्यादा डालनी है। Then मैंने उसके ऊपर लाल चटनी डाली। लाल चटनी डालने के बाद मैंने इसके ऊपर जीरा मसाला डाला, हल्का सा मैंने इसके ऊपर चाट मसाला डाला और हरी मिर्च डाली जो कि ऑप्शनल है। बहुत यम्मी बने थे, ट्रस्ट मी। आप भी ज़रूर से ट्राई करना और मुझे बताना कि कैसे बने हैं। Thank you so much for watching, keep watching, bye.